स्वागत है आपका हमारे चैनल Ek Sandesh पर। और आज हम कुछ सुर्खियों की बात करते हैं जो पूरे भारत और उत्तर प्रदेश से निकलकर हमारे सामने आ रही हैं। और फिर हम बात करेंगे अपने क्षेत्र डिबाई की भी, जहां के लोग परेशान हो रहे हैं, किस बात पर परेशान हो रहे हैं, पूरी वीडियो देखते रहिएगा। तो आज हम बात करते हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में जब से नवनीत राणा जो वहाँ की सांसद हैं, निर्दलीय सांसद हैं, जब से उन्होंने हनुमान चालीसा मातोश्री पर गाने का ऐलान किया है, जब से शिवसेना में आतंक सा मच गया है। कभी कोई उल्टा बयान दे रहा है तो कभी कोई सीधा बयान दे रहा है। एक तरीके की अफरा तफरी मच गई है। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन की, जो अभी भारत आए थे। उन्होंने बहुत सारी डील्स की हैं जिससे भारत को फ़ायदा होगा। प्रधानमंत्री बोरिश जोहन्सन और नरेंद्र मोदी जी के बीच में फ्री ट्रेड को लेकर बात हुई है और आने वाले समय में शायद ये हमें देखने को मिल सकता है। ये भारतीय विदेश नीति को और भी मजबूत कर रहा है। और, और अब हम बात करेंगे जो नरोत्तम मिश्रा जी के बयान हैं वो आजकल खूब वायरल हो रहे हैं, चाहे वो हिंदुओं के प्रति हों या मुस्लिमों के प्रति हों या बुलडोज़र के लिए हों। जिस प्रकार से बुलडोज़र हावी हो रहा है, उसने नरोत्तम मिश्रा को और भी वायरल कर दिया है और वो दिन प्रतिदिन लोगों के चहेते बन रहे हैं। एक हमारी भी वीडियो नरोत्तम मिश्रा जी की बहुत सारे Views प्राप्त कर चुकी है। और अब बात करते हैं हम, तो हमने ये बताया था बोरिस जॉनसन और प्रधानमंत्री जी के जो बीच में वार्तालाप हुई है उसके बारे में। फ्री ट्रेड को सबसे अहम मुद्दा बनाया है और यहाँ तक कि उनका गुजरात दौरा जो प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने की फ़ोटो वायरल हुआ है, उस फोटो में बोरिस जॉनसन जेसीबी से अपनी ब्रिटेन की कंपनी का प्रचार करते नज़र आ रहे हैं। और यदि यूपी के लहजे में कह दें तो बाबा का बुलडोजर भी शायद उनके सर चढ़कर बोल रहा है। बाबा का मतलब समझ ही रहे होंगे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री महाराज जी योगी आदित्यनाथ जी, जिन्होंने बुलडोजर चलवा के एक नई मुहिम छेड़ दी और वो बुलडोजर आज यूपी से होता हुआ मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से असम, असम से होता हुआ राजस्थान, राजस्थान से होता हुआ दिल्ली तक जा पहुंचा है। ये भी एक अच्छी मुहिम है जो कि अपराधी हैं, जो भूमाफिया हैं और जो रोज़ रोज़ नए अपराध कर रहे हैं, उनके लिए कड़ा संदेश है। अब आते हैं हम अपने क्षेत्र की बात पर।
हमारे क्षेत्र में गौवंश ने तो आतंक मचा ही रखा है, यानी कि हम बुलंदशहर के डिबाई कस्बे की बात करते हैं। हमारे क्षेत्र में गौवंश के लिए एक उत्तर प्रदेश गौ उद्यान, जो सबसे बड़ा गौ उद्यान है, वो भी बनाया गया है, लेकिन अभी तक वहाँ पर सारे गौवंश नहीं पहुँच पाए हैं, जिससे किसान अब भी परेशान हैं। नेताओं के खोखले वादे भी हमें नज़र आ रहे हैं। और अब हम बात करेंगे किसानों की। अभी हम मंडी जा नहीं पाए हैं, मंडी जाकर लोगों से एक राय भी लेंगे कि उन्हें जो क्रय मूल्य है उस पर उसका दाम सही मिल रहा है या नहीं मिल रहा किसानों को, या फिर जो वहाँ के आड़तिये हैं वो कम दाम में गेहूं खरीद रहे हैं। और अब हम बात फिर से किसान की ही करेंगे, क्योंकि किसान अन्नदाता है तो उसकी बात करना हमारा परम कर्तव्य है और आप तक हमारा संदेश, Ek Sandesh का यही कर्तव्य है कि आप तक किसानों के मुद्दे पहुंचाए जाएं। तो अब हम बात करते हैं किसानों की। आज एक खबर निकल कर आई कि कई गांवों में जंगली सुअरों ने आतंक काटा है। आप हमारी वीडियो में देखेंगे कि किस प्रकार से किसान लाठियां, डंडे और जो गंधक पोटास का एक हथियार सा होता है उनके पास, उससे वो पक्षी भगाते हैं। वो बहुत सारी चीज़ें लेकर वो खेतों में भागे जा रहे हैं, कोई गेहूं के खेत में, कोई किसी के खेत में, तो कोई आ, और बहुत सारी फसलों के बीच में भागे जा रहे हैं। तो और एक तो उस जंगली सुअर ने, एक व्यक्ति उस जंगली सुअर ने घायल भी कर दिया है, जो कि मेडिकल अस्पताल में इलाज चल रहा है उसका। ये खबर हम तक हमारे सहयोगी देवेंद्र लोधी जी ने पहुंचाई थी, जो कि गांव के ज़्यादातर खबरें हमें देते रहते हैं। ये एक सुर्खी थी कि अभी तक हमने कल एक वीडियो भी अपलोड की थी जिसमें गौवंश के बारे में बताया था कि किस प्रकार से सांड लड़ रहे हैं आपस में। और अब बात करते हैं हम आईपीएल की। लगातार आठ मैच हारने के बाद मुंबई इंडियंस बाहर हो चुकी है आईपीएल 2022 से। ये अब तक का सबसे लचर प्रदर्शन रहा है। और इसी के साथ हमारे चैनल को देखते रहिए और यदि वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हम आप तक लोगों के संदेश अपने चैनल Ek Sandesh के माध्यम से पहुंचाते रहेंगे। वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।